हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sarkari Babu. Friend, railway group D भर्ती परीक्षा में आपका हार्दिक स्वागत है। RRB group D वाले कैंडिडेट के लिए बड़ी ऑफिशियल अपडेट है। जी हाँ फ्रेंड, परीक्षा जो है जल्द स्टार्ट होने वाली है। RRB group D 2019 वाले जो कैंडिडेट हैं, 2019 में जिस कैंडिडेट ने फॉर्म फिलअप किया है तो उनके लिए अच्छी खबर है, परीक्षा जल्द ही शुरू होने वाली है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको रेलवे भर्ती की पल पल की ऑफिशियल अपडेट मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने न्यूज़पेपर की कटिंग को ओपन कर लिया है, जिसमें ये न्यूज़पेपर है जिसमें ये कटिंग दी गई है। समाचार सार नाम से एक कॉलम है, आर्टिकल लिखा गया है, रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा जल्द शुरू होगी। पटना रेलवे रिक्वायरमेंट द्वारा ग्रुप डी भर्ती परीक्षा का एक करोड़ पच्चीस लाख अभ्यर्थियों को बेसब्री से इंतजार है। RRB group D भर्ती परीक्षा एक लाख से अधिक पदों के लिए होनी है। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया 2019 में हुई थी। 2019 में जो है इसका notification जारी किया गया था, जिसमें एक लाख के समथिंग में जो वैकेंसी थी वो जारी की गई थी। रेलवे भर्ती बोर्ड पहले परीक्षा आयोजित कराने वाली एजेंसी खोजता रहा, यानी जो टेंडर दिया जाना था उसके लिए टेंडर फाइल किए जा किए जा रहे थे। एजेंसीज को खोजा जा रहा था जो एजेंसी इसका पेपर कंडक्ट कराएगी कराएगी। तो एजेंसी मिली तो कोरोना महामारी ने प्रक्रिया पर ब्रेक लगा दिया। एजेंसी फाइनल हुई, उसके बाद में सारा कुछ प्रक्रिया कंप्लीट होने वाली थी कि लॉकडाउन स्टार्ट हो गया। बहुत सभी स्टेट में लॉकडाउन लगा दिया। कोविड नाइन्टीन की सेकंड लहर का प्रकोप जो है वो काफ़ी स्टार्ट हो गया था, जिससे बहुत ज़्यादा इस महामारी का प्रकोप बढ़ गया था, जिसके कारण ये इसका जो प्रक्रिया थी उस पर रेलवे ने ब्लॉक कर दिया था, उसको प्रक्रिया को वहीं का वहीं रोक दिया था। तो अब जो है कोविड नाइन्टीन का प्रोटोकॉल काफ़ी हद तक सभी स्टेट में खुल चुका है। कुछ ही एक स्टेट बचे हुए हैं कि जिनमें अभी कोविड नाइन्टीन का जो है प्रोटोकॉल के मद्देनज़र वहाँ पर छूट नहीं दी गई है। तो जैसे ही वो ओपन होंगी तो आरआरबी की तरफ से जो है एग्ज़ाम कंडक्ट करवा दिया जाएगा। इसके रिगार्डिंग में आर्टिकल आना स्टार्ट हो गए हैं। आरआरबी की तरफ से ऑफिशियल बयान आता है तभी न्यूज़पेपर में कटिंग दी जाती है। आरआरबी का कहना है कि ग्रुप डी की भर्ती परीक्षा आरआरबी एनटीपीसी के बाद होगी, यानी एनटीपीसी का जो एग्ज़ाम है, एनटीपीसी का सेवन्थ फेज़ का जो एग्ज़ाम है उसका अभी लास्ट फेज़ बाकी रह गया है। जैसे ही लास्ट फेज़ कंप्लीट होगा इसके बाद में आपकी ग्रुप डी के एग्ज़ाम की प्रक्रिया जो है वो स्टार्ट होने वाली है। यानी मान के चलिए कि आरआरबी एनटीपीसी के सातवें फेज की परीक्षा जो है वो करीब बीस लाख, यानी बीस लाख से कुछ कैंडिडेट कम है, करीब करीब सात से आठ लाख कैंडिडेट हैं जिनका अभी एग्ज़ाम सेवन फेज़ का रह गया है। जैसे ही ये कंप्लीट होगा तो आपकी ग्रुप डी की जो भर्ती परीक्षा है वो पूरी कर, करवा ली जाएगी, यानी ग्रुप डी का जो पेपर है वो एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। ये भर्ती प्रक्रिया पूरी होने के बाद पैंतीस सौ से अधिक युवाओं को भारतीय रेलवे यानी एनटीपीसी की जो पैंतीस पैंतीस हज़ार वैकेंसी आई थी उसमें भारतीय युवाओं को नौकरी करने का अवसर मिलेगा। आरआरबी एनटीपीसी की अब तक छः फेज़ की परीक्षा संपन्न हो चुकी है, सातवां फेज बाकी है। अभी तक इसका notification जारी नहीं किया गया है। उसकी वजह यह है कि कोविड नाइन्टीन का प्रकोप जो है कुछ स्टेट में भी है जहाँ पर अनलॉक की प्रक्रिया स्टार्ट नहीं हुई है, या कुछ वहाँ पे सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं कि उसकी वजह से अभी फ़ेज़ अनलॉक नहीं स्टार्ट हुआ है, तो उसकी वजह से आज उसी का इंतज़ार आरआरबी कर रहा है। जैसे ही वहाँ से ओपन होता है तो इसके बारे में सेवन फेज़ की जो परीक्षा है वो ओवरऑल करवा दी जाएगी, क्योंकि एनटीपीसी का जो एग्ज़ाम है वो ऑल ओवर इंडिया है, एक पर्टिकुलर स्टेट में नहीं है। अगर पर्टिकुलर स्टेट में होता तो अब तक notification आया था। आरआरबी की तरफ से जीडीसी की परीक्षा जो है वो कंप्लीट, मतलब उसका जो प्रोसेस है, एग्ज़ाम की डेट जो है वो 26 जून स्टार्ट कर दी गई है। यानी जीडीसी की जो परीक्षा है वो तो स्टार्ट हो गई है, क्योंकि वो इंटरनल एग्ज़ाम होता है। आरआरबी एनटीपीसी की परीक्षा एंड छठे फेज़ की परीक्षा 8 अप्रैल को ख़त्म हुई थी, लेकिन कोरोना के बढ़ते प्रभाव के कारण बची हुई परीक्षा को स्थगित कर दिया गया था। फिलहाल कोरोना का केस कम हुआ है, जिसको देखते हुए रेलवे भर्ती बोर्ड ने बची हुई परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। साथ ही साथ ग्रुप डी की परीक्षा की भी तैयारी शुरू की गई है। सूत्रों की माने तो ग्रुप डी की परीक्षा जुलाई के आखिरी सप्ताह, यानी देख सकते हैं आप यहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि ग्रुप डी की परीक्षा जो है वो जुलाई के आखिरी सप्ताह में, यानी जुलाई या अगस्त के फर्स्ट वीक में आपकी जो एग्जामिनेशन है वो स्टार्ट हो जाएगा। इससे पहले एनटीपीसी फेज़ वन की परीक्षा जो करा ली जाएगी, यानी Ntpc 7th Phase का जो एग्ज़ाम है वो उसमें अगर सात लाख, सात या आठ लाख के आसपास कैंडिडेट बचे हुए हैं, उनको मान सकते हैं कि दो से तीन दिन लगेंगे इस फेज़ को कंप्लीट कराने में, क्योंकि दो शिफ्ट में पेपर चलेगा और ये कंप्लीट ओवरऑल हो जाएगा, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो आप मान के चल सकते हैं कि अगस्त में आपका जो एग्ज़ाम है वो कंप्लीट कंप्लीट मान के चलिए कि उसका जो notification है वो आ जाएगा। और ये भी हो सकता है कि तीन फेज़ में परीक्षा करा ली जाए, क्योंकि जल्द से जल्द जो है आरआरबी इसको फाइनलाइजेशन करना चाहता है, क्योंकि दो से तीन साल तो वैसे ही ऑलरेडी एग्ज़ाम जो है लेट हो चुका है। 2019 का notification 2021 चला है, दो साल तो करीब करीब यहीं पर notification को हो गया है, तो इसलिए जल्दी से जल्दी परीक्षा जो है वो हो सकती है। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। इस तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।